अगर आपकी आंख जो है वो तीन से पाँच के बीच में खुल रही है तो आप बहुत ही खुशनसीब हैं, क्योंकि उस वक्त जो है ब्रह्मांड में जो दैवीय शक्तियाँ होती हैं, दैवीय जो ऊर्जाएं होती हैं, उनके भ्रमण का समय होता है। और जब देवी ऊर्जा भ्रमण कर रही होती हैं और वो देखती हैं अपने किसी भक्त को, ज़रूरी नहीं कि आपने इस जन्म में भी उतनी ही साधना की है, हो सकता है पास्ट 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 किसी बर्थ में आपने सहायता की हो या साधना की हो, किसी व्यक्ति की मदद की हो, बहुत नेक कार्य किए हो, तो अगर कोई एनर्जी आपसे कनेक्ट हो गई हो तो वो आती हैं आपके पास आपको उठाने के लिए कि उठिए और इस समय का सदुपयोग कीजिए। उस समय आप क्या कर सकते हैं, तीन से पाँच के बीच में अगर आँख खुल रही है तो आप ध्यान कर सकते हैं। अगर आपको ध्यान करना नहीं आता है तो ओम ओम का जाप कर सकते हैं। अगर आपको वो भी नहीं आता है तो सिंपली क्या करना है, कुछ मत कीजिए, केवल शांत होकर बैठ जाइए। उसी क्षण, कहते हैं ना, आज अभी इसी वक्त इसी मोमेंट पर, दिस इज द मोमेंट, उस मोमेंट पर आप आना सीख जाइए। मोमेंट पर कैसे आएंगे, छोटी सी तकनीक है, अपने श्वास पर ध्यान केंद्रित करना शुरू कर दीजिए और अपने राइट ईयर से, जी हाँ, अपने सीधे कान से सुनना आरंभ कर दीजिए जो भी साउंड आपको महसूस होती है। देखेंगे आप भंवरे के समान जो है गुंजन वाली साउंड आती है शुरुआत में, बाद में धीरे धीरे कई प्रकार की ध्वनियाँ, फिर वो अनहद नाद तक पहुंच जाती है। लेकिन मैं तो आपको शुरुआती चरण बता रही हूँ प्रैक्टिस करने के लिए। कुछ नहीं करना है, शांत भाव में बैठना है, प्रेजेंट मोमेंट में बैठना है, बाकी सब कुछ अपने आप हो जाएगा। उनकी कृपा दृष्टि आपके साथ है, वो आपको अपने तक फिर से बुलाना चाहते हैं, अपने से कनेक्ट करना चाहते हैं, इसीलिए आपकी आंख जो है वो bramha mahurat में खुल रही है, तो उस समय का सदुपयोग करें। आइए।